C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरपस्तुत है कक्षा 5 की पाट्टे पुस्तक हमारे आसपास का खत्म हो जाए तो प्रिष्ट 110 बस का सफर आज हम एहमदाबाद से लगभग 18 किलोमीटर दूर अडालच की बावडियों को देखने जा रहे थे हम सभी आती जाती गाड़ियों को गिन रहे थे कोई साइकिलें गिन रहा था तो कोई बस ही कोई कारों की गिनती कर रहा था तो कोई मोटर साइकिलों की अबराहम साइकिलें गिनने में बोर हो रहा था क्योंकि इस हाइवे पर साइकिलें तो इका दुका ही नजर आ रही थी क्रीं हम चौक गए हमारी बस ने लाल बत्ती पर ब्रेक लगाई यह एक बड़ा सा चौरा हा था मैं चारों तरफ गाड़ियों की लंबी कतारें देख रहा था पौं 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 का शोर गुल कितना धुआ शायद उसी धुएं से परिशान होकर रिक्षे में बैठा एक बच्चा जोर जोर से खास रहा था मुझे अजीब सी बू आ रही थी जैसे गाउं में बाबा के ट्रेक्टर से भी आती है पृष्ट 111 यहाँ पर रेड लाइट पर खड़े हुए ट्रेफिक का चित्र दिया गया है चित्र देख कर लिखो कौन कौन सी गारियां सड़क पर दिखती है इन में से कुछ वाहनों को पेट्रॉल डीजल की जरूरत होती है क्यों? जिस जिस वाहन में से धुआ नहीं निकलता उस पर लाल निशान लगाओ कौन कौन से वाहन बिना पेट्रॉल डीजल से चलते हैं? यह बताओ वाहन के तेज होर्ण से हमें क्या-क्या परिशानी होती है बताओ क्या तुम साइकल चलाते हो? यदि हाँ तो उससे कहा-कहा जाते हो? तुम स्कूल किस तरह जाते हो? तुम्हारे परिवार के लोग घर से बाहर काम पर कैसे-कैसे जाते हैं? क्या गाडियों में से निकलने वाले धुएं से हमें कुछ परिशानी हो सकती है? किस तरह की? क्या गाडियों के तेज हॉर्ण से हमें कुछ परिशानी हो सकती है? किस तरह की? पेट्रोल पंप पर कुछ दूर जाने के बाद ड्राइवर ने तेल भरवाने के लिए बस एक पेट्रॉल पंप पर रोक दी गाडियों की कतार देख कर हमें लगा कि हमारा नंबर काफी देर में आएगा सब बस से नीचे उतर कर पेट्रॉल पंप पर ही घूमने लगे वहाँ पर कई बोड और बड़े बड़े पोस्चर लगे थे प्रिष्ट 112 एक पोस्चर था तेल का भंडार सीमित है इसे अपने बच्चों के लिए बचाएं हर बूंद से अधिक लाव लें गाड़ी रोकें तो इंजन बंद रखें पोस्चर पर लिखे नारे हम समझ नहीं पाए कि तेल का भंडार सीमित क्यों है हमने सोचा चलो पेट्रोल डालने वाले भहिया से ही पूछते हैं अब रहाम ने पूछा भहिया यह तेल कहां से मिलता है पेट्रोल डालने वाले भाईया ने बताया जमीन के बहुत नीचे से मंजू बोली जमीन के नीचे वहां कैसे बनता है भाईया बोले यह जमीन के नीचे बहुत धीरे धीरे अपने आप ही बनता रहता है कोई मशीन या आदमी नहीं बनाते एसे अबरहाम ने पूछा तब तो हम खरीदने की बजाए खुद निकालने बोरिंग या पंप लगाकर पानी की तरह भाईया बोले यह हर जगह नहीं होता देश में कुछ ही जगह तेल निकलता है निकालने साफ करने के लिए बड़ी मड़ी मशीनों का इस्तेमाल होता है प्रिष्ट 113 पता करो भारत में तेल के भंडार किस किस राज्ये में है जमीन के बहुत अंदर से तेल के अलावा और क्या-क्या मिलता है सड़क पर चलने के नियम पता करो और उन पर कक्षा में चर्चा करो पेट्रोल डीजल का इस्तेमाल हमें सोच समझ कर करना चाहिए सोचो क्यों आगे की बात चीत दिव्या बोली पेट्रोल खत्म होने वाला है क्या? पोस्चर पर लिखा है कि बंडार सीमित है भईया बोले हम जितनी तेजी से निकाल रहे हैं उतनी तेजी से वे बन नहीं रहा है वैसे भी इसके बनने में लाखों लाखों साल लग जाते हैं अबरहाम बोला अगर तेल खत्म हो गया तो गाड़ी कैसे चलेंगी? मंजू बोली सी अन्जी से मैंने टीवी पर देखा था इसमें धुआ भी कम होता है भईया हस्ते हुए बोले हरे वह भी तो जमीन से ही मिलती है और सीमिती है दिव्या बोली बिजली से भी तो गाड़ियां चलती हैं मैंने बैटरी से चलने वाली साइकिल देखी है मंजू बोली अगर गाड़ियां कम चलेंगी तो मेरी दादी खुश हो जाएंगी वे कहती हैं तौबा चीटियों की तरह आज गाड़ियों की कतारे ही कतारे हैं आगे चलकर तुमारा क्या होगा मंजू बोली हाँ देखो न ज्यादा तर गाड़ियों में एक दो लोग ही बैठे हैं सब बस में क्यों नहीं जाते अबराहम बोला हाँ पेट्रोल तो बचेगा एक बस में तो कितने ही लोग जा सकते हैं मंजू बोली मैं बड़ी होकर कोशिश करूँगी कि हम सूरज की केर्णों से गाड़ियां चला सकें फिर खत्म होने का कोई चक्कर ही नहीं जितना मर्जी इस्तेमाल करो प्रिष्ट 114 जमीन से खजाना यह पता लगाना आसान नहीं कि जमीन के अंदर गहराई में तेल कहां मौझूद है वे ग्यानिक खास तरीकों और मशीनों से यह समझते हैं और अंदाजा लगाते हैं फिर गहराई तक पाइप और मशीने डाल कर तेल उपर खीचा जाता है निकाला गया तेल गहरे रंग का गाढ़ा बदबूदार होता है इसमें घुली मिली और छिपी होती हैं बहुत सारी चीजें इन चीजों को अलग-अलग और साफ करने के लिए तेल को रिफाइनरी में भेजा जाता है क्या तुमने कभी रिफाइनरी के बारे में सुना है इसी तेल से हमें मिलता है केरोसिन, डीजल, पेट्रोल, इंजिन ओयल और हवाई जहास के लिए इंधन जानते हो LPG यानि खाना पकाने की गैस, मूम, कोलतार और ग्रीस भी इसी से मिलते हैं प्लास्चिक और पेंट को बनाने के लिए भी तेल का इस्तेमाल होता है मैं तेल की बचत के बारे में सोचने लगा मुझे ध्यान आया कि बाबा तो ट्रेक्टर का इंजिन चलता चोड़ कर दूसरे काम करने में लग जाते हैं कभी कभी खेत में पंप भी चलता रह जाता है कितना तेल खर्च हो जाता होगा? घर जाकर बाबा से जरूर बात करूँगा लिखो अगर किसी तरह सड़कों पर वहानों की संख्या बढ़ती रही तो क्या-क्या समस्याए हो सकती है? जैसे सड़क पर ट्रेफिक बढ़ जाएगा बड़ों से बात करके अपने विचार लिखो मन्जु ने कहा सब बस में क्यो नहीं जाते? सबी लोग बस में सफर क्यो नहीं करते? बताओ बत्ती पर रुकी गाड़ी के इंजन बंद कर देने के क्या-क्या फायदे हैं? सड़कों पर वहानों की बढ़ती संख्या से आई परेशानियों को कम करने के लिए कुछ तरीके सुझाओ प्रिष्ट 115 पता करो और लिखो कितना तेल लगे? बताओ ये वहन एक बार में कितना पेट्रोल या डीजल भर पाये? स्कूटर, कार, ट्रेक्टर अब बताओ ये वहन एक लीटर पेट्रोल या डीजल से कितनी दूर जाए? स्कूटर, कार, ट्रेक्टर हर शहर में पेट्रोल की कीमत अलग होती है यहाँ एक तालिका दी गई है जिसमें दिल्ली में पेट्रोल और डीजल की कीमत दी गई है इसे देखकर प्रिष्णों के उत्तर दो पेट्रोल इसी प्रकार डीजल सन दो हजार दो में एक लीटर डीजल की कीमत अक्टूबर के महिने में है सन दो हजार साथ में एक लीटर की कीमत अक्टूबर के महिने में है तीस रुपए अड़ालिस पैसे और इसी तरह सन दो हजार चौधा में एक लीटर की कीमत है अक्टूबर के महिने में अठावन रुपए सतानवे पैसे अब बताओ सन 2007 की तुल्ना में, 2014 में पेट्रोल की कीमत रिक्तिस्थान रुपए बढ़ी और डीजल की कीमत रिक्तिस्थान रुपए बढ़ी सन 2007 में डीजल और पेट्रोल की कीमत में क्या अंतर था? पता करो तुम्हारे इलाके में आजकल पेट्रोल और डीजल की कीमत क्या है? और डीजल की कीमत क्यों बढ़ रही है तुम्हारे घर में एक महिने में कितना पेट्रोल और डीजल खर्च होता है किस किस काम में बताओ प्रिष्ट 116 यहां पर एक पोस्टर दिया गया है जिसमें लिखा है मैं छिपा हूं कहां कहां तेल की बचत आपकी आदत इसमें हैं हैंगर में कुछ कपड़े सूख रहे हैं और एक लाल्टेन है बताओ मैं चुपा हूं कहां कहां रोश्णी में ड्राइ क्लीनिंग में यहां पर हवाई जहाज, मोटर गाड़ियां और ट्रेक्टर हैं लिखा है मैं चुपा हूं कहां कहां पेट्रोल, डीजल और वायू या इनन के रूप में इसके अलावा यहां पर गैस सिलिंडर और जनरेटर है लिखा है मैं चुपा हूं कहां कहां मिट्टी के तेल और गैस के रूप में यहाँ पर हैं Motor Pump और रंगरोगन का समान लिखा है मैं चिपा हूँ कहां-कहां मशीनों में, प्लास्चिक, रंगरोगन में पोस्चर को देख कर बताओ तेल का इस्तेमाल कहां-कहा होता है डीजल कहां-कहां इस्तेमाल किया जाता है पता करो प्रिष्ट 117 दिव्या ने बस में ही एक कविता लिख कर सबको सुनाई पढ़ो और चर्चा करो बताओ, बताओ कौन हुमे काला काला गाढ़ा तरल, जीवन जीना करे सरल सोचो सोचो कौन हुमे, जल्दी बोलो कौन हुमे धीरे धीरे खर्चो, मुझे बचाओ, सीमित है मेरा भंडार लाखों साल में बन जाता हूँ, नहीं अब मेरी भरमार जब लोगों को नहीं मिलूंगा, कैसे तब सब काम चलेंगे मेरे लिए क्या युद्ध लड़ेंगे, फिर भी जाया मुझे करेंगे सोचो सोचो कौन हुमे, जल्दी बोलो कौन हुमे सोचो और चर्चा करो तुमारे गाओं या शहर में एक हफ़ता पेटरॉल या डीजल नहीं मिले, तो क्या होगा तेल बचाने के तरीके सुझाओ घर में चूला कैसे जले दुर्गा हरियाना के एक गाओं में रहती है, दिन में कई घंटे उसके चूले की लकडियां इकट्टी करने में चले जाते है उसकी बेटी को भी उसकी मदद करने पड़ती है दुर्गा को कई महिने से खासी है सीली हुई लकडियां जलाने में धुआ भी बहुत होता है लेकिन दुर्गा के पास कोई और चारा भी तो नहीं है जब खाना जुटाने के पैसे ही नहीं तो उसे पकाने के लिए पैसे कहां से लाए चर्चा करो क्या तुमने कभी सूखी लकडियां इकठी की है या उपले बनाए है उपले कैसे बनते है क्या तुम किसी को जानते हो जो चूले जलाने के लिए गीरी हुई सूखी टहनी या पत्ते इकठे करते है प्रिष्ट 118 तुमारे घर में और आसपास खाना बनाने की जिम्मेदारी किसकी है अगर वी लकडिया उपलों पर खाना पकाते हैं तो दुएं से किस तरह की परिशानी होती होगी क्या दुरगा लकडि की जगह किसी और चीज का इस्तेमाल कर सकती है क्यों नहीं आज हमारे देश के लगभग दो तिहाई लोग उपले, लकडि, सूकी टहनिया आदी का इस्तेमाल करते हैं केवल खाना पकाने के लिए ही नहीं आग सेकने, पानी गरम करने और रोशनी के लिए भी घर के अलग-अलग कामों के लिए और चीजों का भी इस्तेमाल होता है जैसे केरोसिन, यानि के मिट्टी का तेल, LPG, यानि खाना पकाने की गैस, कोईला, बिजली, आदी कांचा ने एक किताब में एक चार्ट देखा इस बार चार्ट में दिखाया गया है कि अगर सौ घनों को देखें, तो उनमें से कितनों में किस इंधन का इस्तेमाल होता है चार्ट यह भी दिखाता है कि बीस सालों में किस चीज का इस्तेमाल बढ़ा और किस का घटा चार्ट में दिया गया है 20 साल में बदलाव यहाँ पर दिखाया है कि सन 1976 में उपले और लकडी 84 प्रतिशत खर्चोते थे और 1986 में 75 प्रतिशत 1976 में LPG गयस और केरसिन 10 प्रतिशत खर्चोता था और सन 1996 में 18 प्रतिशत सन 1976 में 5 प्रतिशत कोईला खर्चोता था और सन 1996 में 2 प्रतिशत सन 1996 में बिजली 1 प्रतिशत खर्चोती थी और सन 1996 में 5 प्रतिशत देश में सन 1976 में 100 में से कितने घरों में उपले और लखड़ी का इस्तिमाल होता था 1976 में सबसे कम किसका इस्तिमाल हो रहा था प्रेश्ट 119 1976 में LPG और केरसीन का इस्तेमाल रिक्तिस्थान घरों में था जो 1996 में बढ़कर रिक्तिस्थान हो गया यानि 20 सालों में इनका इस्तेमाल रिक्तिस्थान प्रतिशत बढ़ा 1996 में 100 में से कितने घरों में बिजली का इस्तेमाल हो रहा था 1996 में किसका इस्तेमाल सबसे कम था 1976 में यह कितने प्रतिशत घरों में इस्तेमाल हो रहा था अपनी घर में बड़ों से पता करो जब वे बच्चे थे तब उनके परिवार में खाना बनाने के लिए किन-किन चीजों का इस्तेमाल होता था पिछले दस सालों में तुमारे इलाके में खाना बनाने के लिए किस चीज का इस्तेमाल बढ़ा और किस चीज का घटा है अनुमान से बताओ अगले दस सालों में खाना पकाने के लिए किस चीज का इस्तेमाल बढ़ेगा और किस का घटेगा हम क्या समझे किसी कंपनी ने तुम्हें लोगों के लिए एक नया वाहन जैसे बस, मिनी बस का डिजाइन बनाने का मौका दिया है तुम किस तरह की बसें चलाना चाहोगे उसके बारे में लिखो और उसका चित्र बना कर रंग भरो बस का डिजाइन बनाती समय इन लोगों की सुविधा के लिए तुमने क्या क्या सोचा बुजुर्ग, छोटे बच्चे, जो लोग देख नहीं पाते तेल के बारे में छपी खबरों को अकबार में से काटो और एक चाट पर चिपका कर कोलाज बनाओ उसे अपनी कक्षा में लगाओ और अपने कुछ विचार भी लिखो तेल बचाने के लिए पोस्चर बना कर उस पर नारा भी लिखो पोस्चर कहां लगाना चाहोगे? खत्म हो जाए तो अभी आप सुन रहे थे कक्षा पांच की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का बार्वा पार्ट प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत